दोस्तों नमस्कार। आज मौसम को देखते हुए हमने चिड़ियाघर जाने का प्लान बनाया, जो कि गर्मियों में तो है लेकिन मौसम अच्छा होने की वजह से विचार बनाया हुआ है। अब हम पहुंच गए हैं चिड़ियाघर के गेट पे, जो कि हाई कोर्ट के ठीक सामने है और प्रगति मैदान भी इसके बगल में नियरेस्ट नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है। उसके बाद जैसे हम अंदर पहुंचते तो हमें चार पांच चीज़ों को बहुत चीज़ें लगी जो बिल्कुल ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहले तो सामान लेकर के ना आए, अदरवाइज़ ये जो जगह है यहाँ पे आपको अपना सामान छोड़ना पड़ेगा। पानी की बोतल के अलावा जो भी चीज़ सामान है, और उसके लिए पैसे भी देने पड़ेंगे। और उसके अलावा जो सबसे पहला दूसरा पॉइंट है कि यहाँ पे आप देखेंगे कि विंडो, अब टिकट विंडो नहीं है, तो इसलिए आपको ऑनलाइन टिकट बुकिंग करा के घर से जाना पड़ेगा, नहीं तो आपको यहाँ पे ना पेटीएम मिलेगा, ना यूपीआई मिलेगा, ना स्कैनर मिलेगा। आपको सिर्फ डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से, अपने इंटरनेट बैंकिंग से, तीन चीज़ों से आप अपनी बुकिंग करा सकते हैं। और घर पे ही करके ले जाएं तो ज़्यादा बेटर, नहीं तो यहाँ पे भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे लोग बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि हम भी डेबिट कार्ड नहीं ले गए तो वो चीज़ फिर हमने किसी दोस्त को फ़ोन करके करवाया। तो इसलिए अस्सी रुपये का टिकट है पर हेड। चलो आगे चलते हैं। ये आ गया आपका ब्लैक स्वान चार और इसका झोपड़ा। अब यह है कि इसमें अगर आपको घूमने के लिए इस तरह की रेलिंग बनी हुई है अंदर जाने के लिए, जिसमें आप अपना इस इलेक्ट्रिक व्हीकल में सफ़र कर सकते हैं अंदर का, जिसका सत्तर रुपये पर हेड किराया है। और इसमें सबसे खूब बड़ी खूबी ये है कि इसको लेने के बाद आपको कहीं पे छोड़ के और कहीं पे भी इसको पिक कर सकते हैं, कोई भी नंबर पे है। उसके बाद आपको अंदर ऐसे लैंडमार्क और सारी चीज़ें मिल जाएंगी, कहाँ जाना है, क्या करना है, और अंदर का मैप पूरा बना हुआ है हर पॉइंट पे। अंदर जाने के बाद हमारे को ये मिला शेर पूंछ वाला बंदर। अब इसको देखते देखते मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि मैंने बताया कि अंदर दूसरी चीज़ यहाँ पे यह है कि आपको खाने का सामान नहीं मिलेगा बिल्कुल भी। तो खाने का सामान आपको घर से खा के जाना है, अदरवाइज़ आप भूखे रहेंगे अंदर और बहुत परेशान हो जाएंगे, क्योंकि पहले इसके अंदर रेस्टोरेंट से वो ख़त्म हो गए। ये आ गया आपके हिरन, बहुत सारी हैं, इनकी क्वांटिटी बहुत है, बड़े लेवल पे हैं यहाँ पे, लेकिन ये चार पांच प्रजातियाँ की होती हैं, इनके अलग अलग हैं। ये बेसिकली सांबर हिरन, किसी का काकड़ है, किसी का रतवा है, किसी का बारहसिंगा है, तो अलग अलग कैटेगरी में है। अब जैसे वो अलग था, ये काकड़ रतवा है, और उसके बाद सफ़ेद मृग भी है। ये आपके आगे बारहसिंगा, इनके सींग होते हैं जिनमें बारह बारह सींग होते हैं, जो मेल्स होते हैं। लेकिन दूसरी एक चीज़ और है कि आप जब देखेंगे कि सभी आराम कर रहे हैं, क्योंकि हम गए थे एक बजे के आसपास में, और आपको जब भी चिड़ियाघर जाना है तो आपको मॉर्निंग का टाइम साढ़े आठ बजे के आसपास वहाँ खुलता है। दो स्लॉट में बुकिंग होती है, उसमें से एक चूज़ कर सकते हैं। ये आ गया आपका, वैसे तो बफेलो की प्रजाति का है लेकिन इसको गौर बोलते हैं। इसका जैसे लगता है कि मोजे पहने हैं सफ़ेद सफ़ेद पैरों में, इसके पैरों के घुटने के नीचे पूरे सफ़ेद होते हैं। ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी देखने को। ये आ गया जंगली बिल्ली और सब आराम फरमा रहे हैं। अब आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें जानवर बहुत कम दिखे। ये अलग-अलग तीन प्रजाति के हैं। ये तो आ गया गीदड़। उसके बाद गीदड़ को हमने कोशिश करी दो जगह से लेने की, लेकिन सब आराम कर रहे थे, इसलिए कहीं फ़ोटो लेने के लिए भी जगह नहीं मिल रही था, न कोई पोज था। उसके बाद ये आ गई लोमड़ी यानी फॉक्स। उसके बाद आपको इसके भी दो जगह से हमने क्लिप ली, लेकिन नज़र कुछ आ नहीं रहा, बहुत हल्का सा। फिर इसको तो सभी जानते हैं गेंडा, काफ़ी दूर। तो सबसे ज़्यादा एंटरटेनमेंट हमारा भालू ने किया। भालू दो थे और स्लोथ बियर थे ये, बिल्कुल आराम से कीड़े खाने के लिए सब जगह ये गड्ढे खोद रहे थे। और पूरे जैसे बोलते हैं ना फिल्म में एक सीन होता है और उससे पैसे वसूल हो गए, वैसे ही पैसे वसूल इन्होंने किए। बाकी तो सब आराम कर रहे थे, सिर्फ यही लगे पड़े थे दो दिन में और खुदाई कर रहे थे। अब ये खुदाई के नीचे से मैंने पता किया गार्ड से, तो उसने बताया ये कीड़े निकालते हैं और कीड़े खाते हैं ज़मीन के अंदर से। काफ़ी देर तक लगे रहे ये। अब दूसरा पॉइंट आता है इसमें कि आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल का व्हीकल का जो उसमें मैंने बताया था कि कोई भी टाइम बाउंडेशन नहीं है उसके अंदर। आप जिसको एक व्हीकल पकड़ें आगे छोड़ दें, फिर आराम से देखें आधा घंटा पंद्रह मिनट जो भी है, फिर कोई भी आता है उसको पकड़ लें। इसमें ये नहीं है कि उसी को पकड़ना उसी को छोड़ना है, तो इसलिए आराम से तसल्ली से आप व्हीकल से भी कर सकते हैं और पैदल भी घूम सकते हैं। अगर आपको जानवर देखने हैं तो मैंने बताया साढ़े आठ बजे का एक स्लॉट है, दूसरा साढ़े बारह का स्लॉट है। ये भी दरियाई घोड़ा है, ये भी बहुत देर तक ये नज़र ही नहीं आ रहा है, नीचे एकदम सोया पड़ा है। तो अक्सर ज़मीन पानी के नीचे रहते ही रहते हैं, लेकिन सांस लेने के लिए बहुत देर में ऊपर उठते हैं। ये सफ़ेद मृग है जो काफ़ी मात्रा में है, बहुत ज़्यादा मात्रा में है, और ये भी लगभग आराम ही कर रहे थे। कुछ की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा थी इसलिए उसमें कुछ घूम भी रहे थे। उसके बाद आगे चलते हैं। जितने भी जानवर हमने देखे नाइन्टी परसेंट उसमें आराम कर रहे थे। ये मगरमच्छ दो लाए हुए हैं और काफ़ी बड़े हैं, मगर ये भी जो है आराम ही कर रहे थे। तो हमेशा रहते एक पोज में है तो पता भी नहीं चलता है कि उठे हुए हैं कि सोए हुए हैं। जब तक एक्टिविटी कोई ना हो पता नहीं चलेगा। सुबह साढ़े आठ नौ बजे के आसपास इनको खाना दाना दिया जाता है। ये चित्तल है, चित्तल एक मृग हो गया, उसमें हिरन की प्रजाति का ही हो गया, ये एक अलग कैटेगरी है। उसके बाद हम चले गए चिड़ियाघर में। इसमें नीले पीले ये मकाऊ हैं, ये भी एक प्रजाति तोते की अलग अलग कैटेगरी के हैं, इसके अंदर अलग अलग नाम है इनके। लेकिन ये भी आराम कर रहे थे क्योंकि इनमें मूवमेंट बिल्कुल भी नहीं हो रही है, काफ़ी देर के बाद भी नहीं हो रही थी, बहुत रेयर है। अलग अलग पिंजरे में किसी एक में दूसरे वाले में थोड़ा सा इसने मूवमेंट किया है। उसके बाद ये आ गया पैरेट आर्मी टाइप का। उसके बाद तीसरा भी इसी तरह के सारे मकाउज हैं जितने भी हैं, ये चार पांच कैटेगरी के इसमें रखे हुए हैं। ज़्यादा क्वांटिटी में है नहीं है। जंगली मुर्गा और मुर्गी हैं, ये शायद लोगों ने देखे भी होंगे, हमने तो बहुत देखे हुए हैं। उसके बाद एक आता तीतर बटे जो पीजेंट्स हैं, ये वाले आ गए जो नॉर्मली इंडिया में मिल जाएंगे आपको, कहीं भी घूमते हुए मिल जाएंगे, जंगलों में मिल जाएंगे, खेतों में भी मिल जाएंगे, गोल्डन वाला। उसके बाद इसमें सब फीजेंट की तीन चार कैटेगरी और है। ये गोल्डन सिल्वर वाला आ गया, सिल्वर वाले को थोड़ा सा यही मूवमेंट कर रहा था हल्का। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जो हमने पांच पॉइंट विशेष सफ़ेद मोर, पांच पांच पॉइंट का आपको ध्यान रखना कि टिकट ऑनलाइन करना है, रेस्टोरेंट नहीं है इसलिए खाना खाना है, अंदर ले जाने के लिए सामान जमा करना पड़ता है। ये अपने देसी जितने भी तोते होते हैं दुनिया भर के हैं, ये भी हैं इसके अंदर। और चौथा पॉइंट इलेक्ट्रिक वाहन वाहन जो है वो आपको करने में ये है कि आपको कहीं से भी पकड़ सकते हैं, कहीं भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद जानवर देखना है तो सुबह का टाइम या शाम का टाइम, दिन के टाइम पे बिल्कुल मत जाएं। ये फाख्ता जिसको डब भी बोलते हैं, कई जगह घुघुती बोलते हैं उत्तराखंड में। ये श्रीमान जी भी सो रहे हैं। ये हो गया जगुआर, अलग अलग कैटेगरी के हैं। उसके बाद यहाँ पे शेर महाराज सिंह साहब वो भी सो रहे थे, उनको भी दर्शन, उनके भी दर्शन नहीं हुए। हाँ, ये भेड़िया ज़रूर एक दो घूम रहे थे इसके अंदर, जो कुछ शिकार की तलाश में यहाँ पे घूम रहे थे। नीचे ऊपर चूहा कूद रहा था एक, तो नीचे गिर गया, फिर उसको पकड़ने गया, फिर एक दो थे, एक दो थे कैटेगरी, एक ऊपर था। यहाँ पे कौवे और चील भी जो है इसकी, इसको पकड़ने में लगे हुए थे जो चूहा था वहाँ पे, तो हमने काफ़ी देर तक देखा इसमें। उसके बाद चलते हैं रेप्टाइल यानी कि सर्पगृह में। एक इसके अंदर हमें मिला है ये गौ, आ, इसको गौल भी बोलते हैं या लिजर्ड हो गया, बड़ा छिपकली का बड़ा रूप। ये तो बहुत जगह लोगों ने देखा होगा, बाहर मिल भी सकता है, कई जगह दिखता है और काफ़ी बड़ा है। ये तो छोटा है, काफ़ी छोटा है, इससे बहुत बड़े बड़े होते हैं, कम से कम आठ आठ दस दस फीट के भी मैंने देखे हुए हैं, जो जंगल में मिल जाएंगे आपको।
उसके बाद एक अजगर था, दो तीन जगह थे, लेकिन वो सब सोए हुए थे चुपचाप। फिर एक हमें को, हमारे को एक सांप मिला जो पानी पीने के लिए सिर्फ बाहर निकला उसी टाइम पे, और जैसे ही पानी उसका पेट भरा वो तुरंत एक झटके में अंदर चला गया। तो ज़्यादा कुल मिला के जानवर आपको एक तो सीज़न आपको ध्यान रखना कि जब भी जाना है तो ऐसे सीज़न में जैसे सर्दियों के टाइम पे ये वाइट टाइगर था, आपको दिखाई भी नहीं पड़ रहा होगा, सफ़ेद उनके पीछे छुपा हुआ है। थोड़ा सा मूवमेंट आप देखेंगे ध्यान से तो आपको दिखाई पड़ेगा, मुंह भी उसके अंदर की तरफ को था। थोड़ा कोशिश की उसे लेने के लिए, लेकिन मूवमेंट ज़्यादा थी नहीं, इसलिए पता नहीं चल रहा है। बहुत रेयर अभी आपको नज़र आ रहा होगा कि बाघ दिख रहा है। ये एक शुतुरमुर्ग हो गया, इसको ये बहुत क्लोज आ गया था जिसकी वजह से इसकी अच्छी पिक्चर आई है। इसकी हाइट देखने वाली बात ये थी कि हमने एक कंपैरिजन किया कि ये आदमी खड़ा है जो दरवाजे के पास, इससे इसकी हाइट बड़ी है, यानी कि आदमी पाँच फुट की जगह इसकी गर्दन अगर उठी हुई होगी तो सात फुट का करीबन इसकी हाइट बहुत अच्छी खासी है, देखने में छोटा लग रहा है। उसके बाद आ गया हाथी महाराज, ये हथनी है और एक हाथी है। थोड़ा ये लोग अपना दिन में भोजन क्योंकि ज़्यादातर टाइम खाते रहते हैं, इसलिए अपना खाने में मस्त हैं। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, शेयर ज़रूर करें, लोगों की भी जानकारी पहुंच सकें।
बोला था पापा इधर की बनाएंगे
Thank you very much.